नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है Uttarakhand GK one liner series, जिसके अंदर हम उत्तराखंड की जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर बुक्स आती हैं इनके नोट्स को कवर कर रहे हैं सीरियल वाइज। सबसे पहले हम नोट्स पब्लिकेशन की बुक के नोट्स को कवर कर रहे हैं और आज हमारा ये इस सीरीज़ का पच्चीसवां पार्ट होगा। तो अगर आपने अभी तक इस सीरीज के प्रीवियस पार्ट्स को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज के वीडियो में भी हम उत्तराखंड के 50 इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स को यहाँ पे कवर करेंगे और इनको अतिरिक्त तथ्यों के साथ हम यहाँ पे देखेंगे, जिससे आपका रिवीजन और आपकी प्रैक्टिस भी साथ-साथ में हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, रामेश्वर तीर्थ किस जनपद में स्थित है? देखिए रामेश्वर तीर्थ जो है यह आपके पिथौरागढ़ जनपद में पड़ता है। ठीक है, रामेश्वर कहाँ आता है? आपके पिथौरागढ़ जनपद में। यह आपके पूर्वी रामगंगा और सरयू नदी के संगम पर स्थित है। तो नदी भी पूछी जा सकती है और जनपद पूछा जा सकता है। दूसरा प्रश्न है हमारा, गंगोली हाट में कामाख्या देवी मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए जो उत्तराखंड में कामाख्या देवी मंदिर है ये आपके पिथौरागढ़ के गंगोली हाट में स्थित है और इस मंदिर का निर्माण मदन शर्मा के द्वारा 1972 में किया गया था। तो वर्ष भी याद रखना है और किसने करवाया था? मदन शर्मा जी के द्वारा इस मंदिर का निर्माण यहां पर करवाया गया था। अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें कि जो भारत में मुख्य कामाख्या देवी मंदिर है वो किस राज्य में है, तो वो आपके असम में पड़ता है। ठीक है, उत्तराखंड में कामाख्या देवी मंदिर पिथौरागढ़ में है, मदन शर्मा जी ने बनवाया 1972 में। भारत का पूछेगा जो मुख्य है वो आपके असम में पड़ता है। नेक्स्ट है, पिथौरागढ़ स्थित नारायण आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो ये क्वेश्चन हाल ही में किसी एग्जाम में पूछा गया था। जो नारायण आश्रम है ये आपके पिथौरागढ़ में स्थित है और इसकी स्थापना 1936 में नारायण स्वामी के द्वारा की गई थी। नाम याद रखेंगे, कब की गई? 1936 में। कहां पर है? पिथौरागढ़ में। नेक्स्ट है हमारा, पिथौरागढ़ में थल मेले की शुरुआत कब हुई थी? देखिए पिथौरागढ़ में थल मेले की शुरुआत होती है 13 अप्रैल 1940 से इस मेले की शुरुआत होती है। तो ये आपसे पूछा जाता है कि राज्य में थल मेला कहाँ लगता है? पिथौरागढ़ में, और शुरुआत होती है 13 अप्रैल 1940 में इसकी शुरुआत हुई थी। ठीक है, जलियांवाला बाग जो दिवस है जिस दिन ये हत्याकांड हुआ था उस दिन इस मेले की शुरुआत की गई थी। ठीक है, हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ, मेले की शुरुआत आपकी 13 अप्रैल 1940 से हुई थी। चलिए नेक्स्ट है हमारा मोस्टा मानू मेला किस जनपद में लगता है? मोस्टा मानू मेला ये आपके पिथौरागढ़ जनपद में लगता है। लास्ट वीडियो में भी हमने देखा था कि मोस्टा मानू मंदिर में वर्षा आगमन की पूजा की जाती है, तो यह मेला भी उसी समय लगता है। अमूमन यह मेला 16 सितंबर को लगता है। तो मोस्टा मानू मेला, मोस्टा मानू मंदिर कहाँ लगता है, कहाँ स्थित है? आपके पिथौरागढ़ में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा चौफकिया मेला किस जनपद में लगता है? देखिए पिथौरागढ़ में एक मंदिर है, चौमू देवता का मंदिर, और यहीं पर आपका चौपखिया मेला लगता है। इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना है, पेपर में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है हमारा बौराणी मेला किस जनपद में लगता है या कहां लगता है? तो ये क्वेश्चन भी हाल ही में किसी एग्जाम में पूछा गया था। बौराणी मेला आपके पिथौरागढ़ में लगता है, तो इसको याद रखना। अभी किसी एग्जाम के अंदर ये पूछा गया था आपसे, बताइए बौराणी मेला कहां लगता है? पिथौरागढ़ में लगता है। इसके अलावा पिथौरागढ़ में कनरा मेला भी लगता है। कनरा मेला कहाँ लगता है? पिथौरागढ़ में, ठीक है। हुंकारा देवी मेला कहाँ लगता है? ये भी पिथौरागढ़ में लगता है। हाट कालिका देवी मेला ये भी आपके पिथौरागढ़ में लगता है, गंगोली हाट में, ठीक है। बासुकी नाग मेला, ये सब मेले आपके पिथौरागढ़ में लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, वर्ष 1914 में जौलजीवी मेले की शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? जौलजीवी मेला काफी प्रसिद्ध मेला है और कई बार पेपर में पूछा गया है। जौलजीवी मेला आपके पिथौरागढ़ में जौलजीवी नामक जगह पर लगता है और यहीं पर काली और गोरी नदियों का संगम होता है, ठीक है, जिसे हम काली गंगा और गोरी गंगा भी कहते हैं। तो काली और गोरी का संगम जौलजीवी नामक जगह पर होता है और इसी संगम पर जौलजीवी मेला लगता है। इस मेले की शुरुआत 1914 में गजेंद्र बहादुर के द्वारा की गई थी। तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा नैनी सैनी हवाई अड्डा किस जनपद में स्थित है? तो ये भी पेपर में पूछा जा चुका है क्योंकि नाम से मिलता जुलता है, नैनी सैनी से मिलता है कि नैनीताल में होगा, तो आपको ध्यान रखना है नैनी सैनी हवाई अड्डा आपके पिथौरागढ़ में स्थित है, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है। अस्कोट आराकोट यात्रा प्रत्येक कितने वर्षों में आयोजित की जाती है? देखिए इस यात्रा को लेकर भी क्वेश्चन बनते हैं। यहाँ जो अस्कोट आराकोट यात्रा है इसका आयोजन हर 10 साल में होता है और किसके द्वारा इस यात्रा का आयोजन किया जाता है? सबसे पहला प्रश्न तो ये बनता है कि ये यात्रा कब शुरू की गई थी? तो इसकी शुरुआत 1974 में की गई थी, ठीक है, और हर 10 साल में इसका आयोजन होता है। 1983 में पहाड़ संस्था का गठन किया गया था शेखर पाठक के द्वारा और उसके बाद से 1983 के बाद से इस यात्रा को पहाड़ संस्था ही आयोजित करती है। तो दोनों याद रखनी है। यात्रा आयोजित 1974 से होती है, उसके बाद 1983 में पहाड़ संस्था गठित की गई नैनीताल में और उसके बाद हर साल यानी कि हर 10 साल में जो ये यात्रा होती है तिरासी के बाद से पहाड़ संस्था ही इसे आयोजित करता है, ठीक है। किसने बनाई थी पहाड़ संस्था? शेखर पाठक, नैनीताल में।
नेक्स्ट है हमारा कंडाली उत्सव कितने वर्षों के अंतराल में मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन भी एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। कंडाली उत्सव जिसे हम किरजी महोत्सव भी कहते हैं या किरजी उत्सव भी कहते हैं, दोनों नाम एक ही हैं। यह उत्सव हर 12 साल में मनाया जाता है और यह उत्सव पिथौरागढ़ की जो जनजातियां हैं, मुख्यतः जो भोटिया जनजाति है, उनके द्वारा मनाया जाता है। ठीक है, तो जो कंडाली उत्सव है जिसे किरजी उत्सव भी कहते हैं, कौन मनाते हैं? पिथौरागढ़ की भोटिया जनजाति, और यह आपके हर 12 साल में मनाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, दव्योरा यात्रा किस जनपद में मनाई जाने वाली देव यात्रा है? तो दव्योरा यात्रा का आयोजन पिथौरागढ़ में होता है। ठीक है, कनाली छीना महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? कनाली छीना महोत्सव आपके पिथौरागढ़ जनपद में मनाया जाता है। इसके अलावा एक और महोत्सव है छलिया महोत्सव, ये कहाँ मनाते हैं? तो ये भी पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। तो कनाली छीना महोत्सव बोले, छलिया महोत्सव बोले, ये सब कहाँ मनाए जाते हैं? पिथौरागढ़ जनपद में। नेक्स्ट है हमारा पिथौरागढ़ के सोर घाटी में धान रोपाई के समय मनाया जाता है। तो जब पिथौरागढ़ में धान की रोपाई की जाती है उस समय कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो ये भी पेपर में पूछा गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, हिल यात्रा उत्सव। ठीक है, अब देखिए आपसे दो तीन प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला, हिल यात्रा उत्सव कहाँ मनाया जाता है? पिथौरागढ़ में। और कब मनाया जाता है? तो धान रोपाई के समय इस उत्सव को मनाया जाता है। ठीक है, इस उत्सव में एक डांस किया जाता है, उस डांस को, नृत्य को क्या कहा जाता है? तो इस, इसमें, इस उत्सव में स्वांग नृत्य किया जाता है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि बताइए हिल यात्रा उत्सव में कौन सा नृत्य किया जाता है या इससे संबंधित कौन सा नृत्य है, आप बताएंगे स्वांग नृत्य। ठीक है, हिल यात्रा उत्सव कृषि उत्सव है, धान रोपाई के समय मनाया जाता है। नेक्स्ट है, नेपाल में हिल यात्रा उत्सव को क्या कहा जाता है? देखिए जो ये हिल यात्रा उत्सव है पिथौरागढ़ में जो मनाया जाता है, ये इसे नेपाल की देन माना जाता है, यानी ये उत्सव कहाँ से आया है? नेपाल से आया है और इसे नेपाल में इंद्र यात्रा के नाम से मनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। तालेश्वर परियोजना किस जनपद में स्थित है? देखिए जो तालेश्वर नामक जगह है, तालेश्वर तीर्थ भी इसे कहा जाता है, यह आपके पिथौरागढ़ में है और पिथौरागढ़ में काली और कटिपानी गाड़ नदी के संगम पर स्थित है आपका तालेश्वर। ठीक है, ये आपको याद रखना है। किस नदी के संगम पर है? काली गंगा और कटिपानी गाड़। ज्यादातर इसको केवल काली नदी के संगम पर ही मान लिया जाता है और यहीं पर स्थित है आपकी तालेश्वर परियोजना। कहाँ है? पिथौरागढ़।
एक तालेश्वर आपके अल्मोड़ा में भी है और वहां से भी क्वेश्चन बनता है। आपसे पूछा जाता है कि अल्मोड़ा के तालेश्वर से हमें पौरव वंश के अभिलेख मिले थे, ये कब मिले थे? ठीक है, तो एक तालेश्वर आपका अल्मोड़ा में है जहां से हमें पौरव वंश के अभिलेख मिले थे 1915 में। ठीक है, तो ये दोनों बात आपको याद रखनी है, पूछी जाती हैं। चिरकिला बांध कहाँ स्थित है? देखिए जो ये चिरकिला बांध है यह आपके धौलीगंगा नदी पर बना है और ये आपके धारचूला में स्थित है। तो ध्यान रखेंगे चिरकिला बांध कहाँ है? आपके धारचूला में स्थित है। एक और बांध है पिथौरागढ़ में जिसका नाम है सेराघाट बांध। ये बांध कहाँ है? ये भी आपके पिथौरागढ़ में है और ये वाला बांध आपके सरयू नदी के ऊपर बना हुआ है। ठीक है, एक और आपका जो परियोजना बोले जो आपके पिथौरागढ़ में है, ताकुला परियोजना, ये भी पिथौरागढ़ में है और सुरनी गाड़ परियोजना ये भी पिथौरागढ़ में है। तो सारी ये चीज़ें आपको याद रखनी है। जो आपको याद है आप उनको लिखते, उनको रिवीजन करते हुए चलें, जो नहीं है उनको आप लिखते हुए जरूर चलें। नन्ही परी इंजीनियरिंग कॉलेज कहाँ स्थित है? तो देखिए यह जो कॉलेज है नन्ही परी इंजीनियरिंग कॉलेज, यह आपके पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा कुमाऊनी भाषा का प्रथम नमूना किस अभिलेख को माना जाता है? तो कुमाऊनी भाषा का पहला नमूना माना जाता है दिगांश अभिलेख को और यह अभिलेख हमें पिथौरागढ़ से ही मिला है। कई बार हम इसको देख चुके हैं। ठीक है, दिगांश अभिलेख आपको डायरेक्ट पूछेगा कहां से मिला है, आप बताएं पिथौरागढ़ से मिला है और इसी को कुमाऊनी भाषा का पहला नमूना माना जाता है। ठीक है, और इसी अभिलेख के आधार पर यह माना जाता है कि कुमाऊनी भाषा का विकास संस्कृत अपभ्रंश से हुआ। पूछा जाएगा किस किसके अनुसार या किसके आधार पर कहा जाता है कि कुमाऊनी भाषा का विकास संस्कृत अपभ्रंश से हुआ है, तो वो है दिगांश अभिलेख जो कि पिथौरागढ़ से मिला है। नेक्स्ट है हमारा न्योली समाचार पत्र कहाँ से प्रकाशित होता था? देखिए ये जो न्योली समाचार पत्र है ये आपके पिथौरागढ़ से प्रकाशित होता था। इसकी शुरुआत होती है 2001 में और एहसान बख्श के द्वारा इसे निकाला गया था। ठीक है, तो इतना डिटेल में नहीं जाएगा कि बताइए कब से आता था, तो आप बताएं 2001 से एहसान बख्श, तो इतना डिटेल नहीं जाएगा, आपको बस इतना याद रखना है न्यूली नाम का जो ये समाचार पत्र है कहाँ से आता था, पिथौरागढ़ से। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, उत्तराखंड ज्योति समाचार पत्र किस जनपद से आता है? तो उत्तराखंड ज्योति जो समाचार पत्र है ये भी आपके पिथौरागढ़ से आता है और इसकी शुरुआत 1961 में हुई थी हीरा बल्लभ जोशी और एन एस रावत के द्वारा। तो इसमें भी इतना डिटेल नहीं जाता, लेकिन आप एक्स्ट्रा फैक्ट के लिए लिख सकते हैं। तो पिथौरागढ़ से हमने दो प्रमुख अखबारों को देखा, समाचार पत्रों को देखा, न्योली और उत्तराखंड ज्योति।
इसके अलावा कौन-कौन से समाचार पत्र जो पिथौरागढ़ से आते थे, आपको उनके नाम पता होने चाहिए, उनकी डिटेल बहुत कम चांस है कि पूछा जाएगा, ठीक है। पहला जो आपको याद रखना है, कुर्मांचल प्रहरी कहां से आता था? पिथौरागढ़ से आता था, ठीक है। पर्वत पीयूष पिथौरागढ़ से आता था। पर्वतराज हिमालय ये भी पिथौरागढ़ से आता था, ठीक है। जन जागरण यह समाचार पत्र भी पिथौरागढ़ से, और मध्य हिमालय। तो ये सारे समाचार पत्र आपको याद रखने हैं, खास तौर पर कुर्मांचल प्रहरी, पर्वत पीयूष और पर्वतराज हिमालय, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री डिब्रूगढ़ की बाढ़ किसकी रचना है? तो देखिए जो यह प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री है डिब्रूगढ़ की बाढ़, ये बनाई है नारायण सिंह धामी ने, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, पूछे जाते हैं इनका नाम। तो ये किसकी डॉक्यूमेंट्री है? काफी प्रसिद्ध डॉक्यूमेंट्री है और पेपर में भी पूछी जा चुकी है। इन्होंने सिनेमेटोग्राफी का इनको इन्होंने कोर्स किया था, तो सिनेमेटोग्राफी का ज्ञाता किसको माना जाता है उत्तराखंड से? तो नारायण सिंह धामी को ही माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा इनकी एक डॉक्यूमेंट्री तो ये है डिब्रूगढ़ की बाढ़, लेकिन इनकी एक और डॉक्यूमेंट्री है जिसका नाम है मित्रता की यात्रा, तो वो भी याद रखना है। मित्रता की यात्रा किसकी, किसने बनाई है वो डॉक्यूमेंट्री, ये भी आपके नारायण सिंह धामी या कहीं पर इनको नारायण सिंह थापा भी लिखा गया है, तो दोनों आपको याद रखना है, मित्रता की यात्रा और डिब्रूगढ़ की बाढ़। एक और फैक्ट जो आपको याद रखना है, जो इनकी डॉक्यूमेंट्री है मित्रता की यात्रा, तो इसमें ये मित्रता वाली कौन है, मतलब किसके ऊपर ये डॉक्यूमेंट्री है? तो यह डॉक्यूमेंट्री जवाहरलाल नेहरू के ऊपर है। जब वो रूस की यात्रा पे गए थे तब ये डॉक्यूमेंट्री बनी थी मित्रता की यात्रा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा खड़क सिंह वाल्दिया का संबंध किस क्षेत्र से है? तो देखिए ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जा चुका है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। खड़क सिंह वाल्दिया एक प्रसिद्ध भूवैज्ञानिक हैं, इनका संबंध भूविज्ञान से है। नेक्स्ट है प्रसिद्ध रचना शहीद ए वतन पिथौरागढ़ के रचयिता कौन है? तो काफी प्रसिद्ध रचना है शहीद ए वतन पिथौरागढ़, और ये रचना है राजेश मोहन उप्रेती की। इनका नाम आपको याद रखना है, पूछा जा सकता है। तो शहीद ए वतन पिथौरागढ़ किसकी रचना है? राजेश मोहन उप्रेती। इसके अलावा इनकी कुछ रचनाएं और हैं, जैसे कि क्रीड़ा प्रत उत्तरांचल, ठीक है, क्रीड़ा पथ उत्तरांचल किसकी रचना है? राजेश मोहन उप्रेती। इसके अलावा धरोहर जनपद पिथौरागढ़ किसकी रचना है? राजेश मोहन उप्रेती की। तो ये सारी रचनाएं आपको याद रखनी है, ठीक है। इनके बारे में हम इसलिए पढ़ रहे हैं यहाँ पर क्योंकि हम पिथौरागढ़ से जुड़े हुए क्वेश्चन को देख रहे हैं। तो जो हमने ऊपर देखा खड़क सिंह वाल्दिया, ठीक है, नारायण सिंह धामी या राजेश मोहन उप्रेती, इन सब का संबंध पिथौरागढ़ से है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखने, कई बार डायरेक्ट ऐसा ही क्वेश्चन बन जाएगा, बताइए राजेश मोहन उप्रेती का संबंध किस जिले से है? पिथौरागढ़ से है। इनकी रचनाएं आपको याद रखनी है, पूछी जाती हैं।
नेक्स्ट है हमारा उत्तराखंड की तीजन बाई किसे कहा जाता है? देखिए उत्तराखंड की तीजन बाई ये कहा जाता है कबूतरी देवी को, ठीक है। तो ये इसका सही आंसर है, आपको याद रखना है। उत्तराखंड की तीजन बाई कबूतरी देवी को कहते हैं। इनका संबंध भी पिथौरागढ़ से है। काफी प्रसिद्ध ये लोक गायिका हैं। उत्तराखंड की पहली महिला लोक गायिका अगर आपको पूछा जाएगा तो आप इन्हीं का नाम बताएंगे, ठीक है। कहां से हैं? पिथौरागढ़ से। इनको कुमाऊं कोकिला भी कहा जाता है। उत्तराखंड की तीजन बाई तो कहते ही हैं, इसके अलावा इनको कुमाऊं कोकिला भी कहते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। और किससे संबंधित है? लोक गायिका है, यानी लोक संगीत से इनका संबंध है। किसे मौलिक पंडित के नाम से भी जाना जाता है? तो देखिए मौलिक पंडित के नाम से कौन जाने जाते हैं? सही आंसर है नैन सिंह रावत, ठीक है। जो नैन सिंह रावत हैं, पंडित नैन सिंह रावत इनको कहा जाता है, तो इनका उपनाम क्या है? मौलिक पंडित। इनका ये जो अपने पेशे से क्या थे, ये ये सर्वेयर थे, इन्होंने सर्वे किया था, लहसा मार्ग का इन्होंने सर्वे किया था, नेपाल सीमा से लेकर लहसा तक का। लेकिन ये थे क्या? तो यह एक टीचर थे, पूछा जा सकता है, आपको ध्यान रखना है। नैन सिंह रावत इनको मौलिक पंडित के कहते हैं। इसके अलावा नैन सिंह रावत को देसी राज्यों का साथी भी कहा जाता है। तो आपको अगर क्वेश्चन बनेगा, बताइए देसी राज्यों का साथी किसे कहते हैं, तो नैन सिंह रावत को ही कहा जाता है देसी राज्यों का साथी। और मौलिक पंडित इनको कहते हैं। और इसी से मिलता जुलता एक नाम है गोरा ब्राह्मण। गोरा ब्राह्मण जिम कॉर्बेट को कहा जाता है, ठीक है। तो दोनों याद रखना, यहां पर मौलिक पंडित नैन सिंह रावत, गोरा ब्राह्मण जिम कॉर्बेट, और नैन सिंह रावत को देसी राज्यों का साथी भी कहते हैं। इनका संबंध भी पिथौरागढ़ से है। पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में 1830 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और ये राज्य के पहले सर्वेयर भी थे। नेक्स्ट है, नैन सिंह ने किस वर्ष नेपाल सीमा से लहसा तक सर्वेक्षण किया था? तो देखिए नेपाल से लेकर लहसा तक यानी तिब्बत तक का सर्वेक्षण का कार्य नैन सिंह रावत के द्वारा 1866 में किया गया था। काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखिए उस समय अंग्रेज तिब्बत तक जाना चाहते थे लेकिन वो जा नहीं सकते थे, उनके लिए एक तो वहां की परिस्थिति ठीक नहीं थी और फिर वहां बिल्कुल अलाउड नहीं थे अंग्रेज, ठीक है। तो ये जानना चाहते थे वहां की परिस्थितियों के बारे में, इसीलिए इन्होंने यहीं के एक व्यक्ति को भेजा नैन सिंह रावत को, जिन्होंने नेपाल से लेकर तिब्बत तक का पूरा सर्वेक्षण किया 1866 में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। फिर इनके इस काम के लिए ब्रिटिश सरकार के द्वारा इन्हें कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर की उपाधि भी दी गई थी। क्वेश्चन बनेगा आपको, इनमें से किसे अंग्रेजों ने Indian companion of Indian empire की उपाधि दी थी? आप बताएंगे नैन सिंह रावत।
नेक्स्ट है, नैन सिंह रावत के नाम पर डाक टिकट कब जारी हुआ था? तो नैन सिंह रावत जी के नाम पर डाक टिकट 2004 में जारी हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा उत्तराखंड कितना सच और कितना छल किसकी रचना है? काफी प्रसिद्ध रचना है, पूछी जा सकती है। उत्तराखंड कितना सच कितना छल ये रचना है सुरेंद्र सिंह पांगती जी की, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इनका संबंध भी पिथौरागढ़ से है और पिथौरागढ़ में एक संस्था है धाद, ठीक है, तो धाद नामक संस्था किसके द्वारा बनाई गई थी? तो इस संस्था का गठन सुरेंद्र सिंह पांगती ने ही किया था। दो क्वेश्चन बन गए, उत्तराखंड कितना सच कितना छल किसकी है? सुरेंद्र सिंह पांगती। धाद नामक संस्था किसने बनाई है? सुरेंद्र सिंह पांगती। इसके अलावा पिथौरागढ़ में एक म्यूजियम है जिसे हम ट्राइबल हेरिटेज म्यूजियम कहते हैं, ठीक है, इस म्यूजियम को भी सुरेंद्र सिंह पांगती के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। और इस म्यूजियम को, ये जो म्यूजियम आपको क्वेश्चन बनता है एग्जाम के अंदर आपसे डायरेक्ट पूछेगा, बताइए जो ट्राइबल हेरिटेज म्यूजियम है कहाँ है, तो आप बताएंगे पिथौरागढ़ में है। और इसी म्यूजियम को मास्टर जी म्यूजियम भी कहते हैं। तो आपको या तो ये पूछ लेगा ट्राइबल हेरिटेज म्यूजियम कहाँ है, या डायरेक्ट पूछेगा बताइए मास्टर जी म्यूजियम कहाँ है, ठीक है, और किसने बनाया? सुरेंद्र सिंह पांगती। नेक्स्ट है हमारा आयरन वॉल ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? देखिए आयरन वॉल ऑफ इंडिया कहा जाता है त्रिलोक सिंह बसेड़ा जी को, ठीक है, ये एक प्रसिद्ध फुटबॉलर हैं, तो आपको याद रखना है किस खेल से संबंधित हैं, फुटबॉल से, और इन्हें आयरन वॉल ऑफ इंडिया कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। जो उत्तराखंड के खेल पुरस्कार दिए जाते हैं 2014 में इनको देवभूमि खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, ठीक है। तो देवभूमि खेल रत्न पुरस्कार ये उत्तराखंड के अपने खेल पुरस्कार हैं, ठीक है, ये इनको 2014 में मिला था। इन खेल पुरस्कारों की शुरुआत होती है 2013 से। तो आपको प्रश्न बनता है पहला देवभूमि खेल रत्न पुरस्कार किसको मिला था? तो वो मिला था आपके जो जसपाल राणा थे निशानेबाज, उनको मिला था। और दूसरा वाला जो 2014 में दिया गया वो त्रिलोक सिंह बसेड़ा को दिया गया। तो दोनों याद रखने हैं, पहला जसपाल राणा और दूसरा जो था त्रिलोक सिंह बसेड़ा। नेक्स्ट है द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित राज्य की प्रथम महिला कौन थी? देखिए द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित होने वाली राज्य की पहली महिला हंसा मनराल थी, ठीक है, इनको यह पुरस्कार 2001 में दिया गया था। हंसा मनराल किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो ये एक वेट लिफ्टर हैं, भारोत्तोलक से इनका संबंध है, ठीक है। राज्य की पहली महिला जिन्हें आपका द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये देश वाला द्रोणाचार्य पुरस्कार है, ठीक है, देवभूमि द्रोणाचार्य पुरस्कार नहीं है, देश का है।
नेक्स्ट है, हरिदत्त कापड़ी का संबंध किस खेल से है? हरिदत्त कापड़ी, इनको लेकर क्वेश्चन पेपर में बन चुका है, इनका संबंध है बास्केटबॉल से, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। ये किससे संबंधित है? बास्केटबॉल से। और 2014 में इनको देवभूमि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ठीक है। अर्जुन अवार्ड भी इनको मिल चुका है। देखिए पेपर में आपसे पूछा गया था हरिदत्त कापड़ी का संबंध किस खेल से है, आपने बताया बास्केटबॉल। अब इनसे जुड़े कुछ अन्य तथ्य हैं जो आपको याद रखने हैं, जैसे जो उत्तराखंड का देवभूमि खेल लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है वो इनको मिला है, वो मिला था 2014 में, शुरुआत हुई 2013 में। तो 13 में किसको मिला था? 13 में मिला था जो पदम बहादुर मल थे, उनको यह अवार्ड मिला था, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, पूछा जा सकता है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। सारे जो उत्तराखंड के खेल पुरस्कार हैं इनकी शुरुआत 2013 से होती है। ऊपर हमने देखा जो आपका खेल रत्न अवार्ड था, यहां पर हम देख रहे हैं लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड देवभूमि, तो इनको हरिदत्त कापड़ी इनको 2014 में मिला, 2013 में पदम बहादुर मल को मिला था, ठीक है। नेक्स्ट है, हरि सिंह थापा को प्रथम राज्य द्रोणाचार्य पुरस्कार कब मिला था? यानी कि जो उत्तराखंड का देवभूमि द्रोणाचार्य पुरस्कार है इसके पहले विजेता थे हरि सिंह थापा और इनको यह पुरस्कार 2013 में मिला था, क्योंकि 2013 में ही इनकी शुरुआत हुई थी। तो आपको इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा, बताइए द्रोणाचार्य जो देवभूमि द्रोणाचार्य पुरस्कार है इसके पहले विजेता कौन है? हरि सिंह थापा, और ये एक प्रसिद्ध मुक्केबाज हैं। लगातार सात बार एवरेस्ट फतेह करने वाले राज्य के एकमात्र पर्वतारोही कौन है? तो इसको एवरेस्ट करना, ठीक है। तो लगातार सात बार माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाले राज्य के एकमात्र पर्वतारोही हैं लवराज सिंह धर्मशक्तू, और इनका नाम भी पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, इनका संबंध भी पिथौरागढ़ से है। किसे माउंटेन गोट के नाम से जाना जाता है? माउंटेन गोट यानी पहाड़ी बकरी, ठीक है। तो इनमें से किसे पहाड़ी बकरी के नाम से जाना जाता है, ये क्वेश्चन आपसे कई बार पूछा गया है। चंद्रप्रभा ऐंतवाल को पहाड़ी बकरी के नाम से जाना जाता है या इंग्लिश में जिसे माउंटेन गोट कहा जाता है। चंद्रप्रभा ऐंतवाल को 1981 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। 1990 में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ तिरानवे में चंद्रप्रभा ऐंतवाल को जो राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार है, नेशनल एडवेंचर अवार्ड, इससे सम्मानित किया गया और 2010 में तेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड से सम्मानित किया गया।
नेक्स्ट है, कटकू नौला कहाँ स्थित है? देखिए कटकू नौला आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। इसके अलावा जानवी नौला ये भी आपके पिथौरागढ़ में ही स्थित है। विल्कीगढ़ का किला कहाँ है? तो विल्की, विल्कीगढ़ किला ये भी आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है, यूनेस्को के अनुसार पिथौरागढ़ की कौन सी भाषा विलुप्त हो चुकी है? तो यूनेस्को के अनुसार पिथौरागढ़ की दो भाषाएं रंगकस और तोलचा, ये दोनों विलुप्त हो चुकी हैं। तो आपसे ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, बताइए रंगकस भाषा किस जनपद में बोली जाती थी? तो पिथौरागढ़ में। तोलचा भाषा कहाँ बोली जाती थी? पिथौरागढ़ में। तो ये क्वेश्चन भी आपको याद रखना है। रंग समुदाय संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो यह आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है, पिथौरागढ़ स्थित तालेश्वर किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो इसे हम ऊपर देख चुके हैं, काली गंगा और कटिपानी गाड़ नदी के संगम पर स्थित है। हंसेश्वर मठ कहाँ स्थित है? तो हंसेश्वर मठ ये आपके पिथौरागढ़ में स्थित है। ये भी एग्जाम में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। गबला देव उत्सव किस जनपद में मनाया जाता है? तो गबला देव उत्सव ये आपके पिथौरागढ़ में मनाया जाता है। ठीक है, गबला देव को गणेश भगवान का अवतार माना जाता है, तो ये भी पूछा जा सकता है। गबला देव किस जनजाति के आराध्य देव हैं? तो गबला देव जो हैं ये सोका जनजाति के आराध्य देव हैं। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। सोका जनजाति भोटिया जनजाति की एक उपजाति है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, देवनागरी लिपि के आधार पर शेटी लिपि का आविष्कार किसने किया था? तो ये क्वेश्चन भी पेपर में पूछा जा चुका है, एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। देवनागरी लिपि के आधार पर ये जो शेटी लिपि है इसका आविष्कार थोनमी संभोटा के द्वारा किया गया था और ये क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है। पिथौरागढ़ का कौन सा क्षेत्र मैग्नेसाइट भंडार के लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए इसको हमने जब अल्मोड़ा वाले क्वेश्चन हमने देखे थे वहीं पर भी देखा था कि अल्मोड़ा का झिरौली क्षेत्र और पिथौरागढ़ का चंडाक क्षेत्र ये दोनों मैग्नेसाइट के लिए प्रसिद्ध हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, पिथौरागढ़ स्थित कोटली का विष्णु मंदिर को सरकार ने विश्व धरोहर कब घोषित किया था? इसको करना राष्ट्रीय धरोहर। ठीक है, जो पिथौरागढ़ में कोटली विष्णु मंदिर है, कोटली विष्णु मंदिर काफी ऐतिहासिक मंदिर है और इस मंदिर को भारत सरकार के द्वारा 2019 में राष्ट्रीय धरोहर घोषित किया गया था। ठीक है, तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा, कोटली विष्णु मंदिर कहां पर है? पिथौरागढ़ में राष्ट्रीय धरोहर घोषित है 2019 से। नेक्स्ट है हमारा, पिथौरागढ़ जनपद में कितने विधानसभा क्षेत्र हैं? देखिए पिथौरागढ़ में विधानसभा की संख्या है चार। ठीक है, उत्तराखंड का तीसरा सबसे बड़ा जिला है पिथौरागढ़, लेकिन विधानसभा की सीटें यहाँ पर कम हैं, तो चार ही विधानसभा सीटें हैं। एक है आपकी डीडी हाट, एक है पिथौरागढ़, एक है गंगोली हाट और एक है धारचूला। ठीक है, तो चार हैं, इनमें से जो इंपॉर्टेंट है याद करनी है वो है गंगोली हाट। यह आरक्षित सीट है अनुसूचित जाति के लिए, ठीक है। अगर हम यहाँ से मौजूदा विधायकों की बात करें, हालांकि इतना डिटेल में नहीं जाता है, लेकिन इस सीरीज में जहां पर भी हम विधानसभा सीटों की बात करते हैं उनके जो विनिंग कैंडिडेट हैं उनके बारे में भी हम देख लेते हैं जल्दी से। डीडी हाट से आपके बिशन सिंह जीते हैं, पिथौरागढ़ से आपके मयूख मेहर और गंगोली हाट से फकीर राम और धारचूला से हरीश सिंह धामी यहाँ से जीते हैं। तो ये आपको याद रखना है। अगर बात करें पिथौरागढ़ में ब्लॉक कितने हैं, पिथौरागढ़ में विकास खंडों की संख्या है आठ। कौन कौन से हैं? मुंशियारी, धारचूला, बेरीनाग, डीडी हाट, कनाली छीना, गंगोली हाट, मुनाकोट और पिथौरागढ़। तो पिथौरागढ़ में आपके कितने ब्लॉक हैं? आपके आठ ब्लॉक हैं, ठीक है। एक चीज आपको याद रखनी है, जो पिथौरागढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर इस ब्लॉक का नाम नहीं दिया गया है, पिथौरागढ़ की जगह पर वहां पर बिन ब्लॉक दिया गया है। तो आपको यह भी याद रखना है, स्लैश करके आप बिन लगा लीजिए, हो सकता है बुक में मिसप्रिंट हुआ हो, ठीक है। तो बिन ब्लॉक भी आपका कहां पर है? पिथौरागढ़ में, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर हम तहसीलों की बात कर लेते हैं। पिथौरागढ़ में तहसीलों की संख्या तेरह है और उत्तराखंड में सबसे ज्यादा तहसील वाला जनपद अगर आपको पूछा जाएगा तो वो आपका पिथौरागढ़ होगा, ठीक है। इसमें कौन-कौन सी तहसीलें हैं? आपका पिथौरागढ़ है, मुंशियारी, धारचूला, डीडी हाट, कनाली छीना, ठीक है, बेरीनाग, बंगापानी, ठीक है, बंगापनी होगा ये, गणाई, गंगोली, देवलथल, कनाली छीना, थल, तेजम और पांखू। देखिए पहले पिथौरागढ़ में भी बारह तहसीलें थीं, ठीक है, और पौड़ी में भी बारह तहसीलें हैं, लेकिन अब यहाँ पर एक नई तहसील बना दी गई जिसके कारण अब यहाँ पर तहसीलों की संख्या तेरह हो गई और सबसे ज़्यादा तहसील आपका पिथौरागढ़ में है, ठीक है। नेक्स्ट है बागेश्वर का पौराणिक नाम क्या है? तो देखिए बागेश्वर के कई सारे उपनाम हैं, कई सारे नाम हैं बागेश्वर के। उसे उत्तर का वाराणसी भी कहते हैं, बागेश्वर को व्याघ्रेश्वर, बागनाथ, इन सब नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। लेकिन पुराणों में बागेश्वर को अग्नि तीर्थ कहा गया है, ठीक है। तो बागेश्वर का पौराणिक नाम अगर आपको पूछा जाएगा, वो सारे के सारे उपनाम है, प्राचीन नाम है। अगर आपको पौराणिक नाम पूछेगा आप अग्नि तीर्थ ही बताएंगे। तो बागेश्वर का पौराणिक नाम क्या है? अग्नि तीर्थ, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा मानस खंड में बागेश्वर को क्या कहा गया है? देखिए मानस खंड में बागेश्वर को यहां पर नीलगिरी कहा गया है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो आपका पुराण है, पुराण यानी कि पौराणिक नाम, वो क्या है? वो है आपका अग्नि तीर्थ। लेकिन मानस खंड में इसको अगर आपको पर्टिकुलर पूछेगा नाम लेकर के बताइए मानस खंड में क्या कहा गया है, तो मानस खंड में बागेश्वर को नीलगिरी कहा गया है। ये जो बागेश्वर है आपका गोमती और सरयू नदी के संगम पर स्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको ध्यान से सुनना। जो बागेश्वर है आपके गोमती और सरयू नदी के संगम पर स्थित है, ठीक है, गोमती और सरयू।
मानस खंड में जो सरयू नदी है इसे गंगा और जो गोमती है इसे यमुना कहा गया है। तो एक बात तो आपको ये याद रखनी है। दूसरा, यहीं पर जो इन दोनों का संगम होता है जहां पर, यानी बागेश्वर में, इसे तीर्थराज प्रयाग भी कहते हैं। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। बागेश्वर का एक उपनाम तीर्थराज भी है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, बागेश्वर में स्थित बागनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? तो बागनाथ मंदिर आपके बागेश्वर में है और इस मंदिर का जीर्णोद्धार बोले या पुनर्निर्माण बोले, यह लक्ष्मी चंद के द्वारा 1602 में करवाया गया था, ठीक है। कहा जाता है कि लक्ष्मी चंद ने मानशाह के ऊपर सात बार आक्रमण किया था, सातों बार यह पराजित हुआ। फिर ये यहाँ पर आया बागनाथ मंदिर में, यहाँ पर इसने पूजा करी, मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया और फिर इसने गढ़वाल पर आक्रमण किया आठवीं बार, और तब इसको थोड़ी सी सफलता मिली थी जब इसने गढ़वाल के सेनापति खतड़ सिंह को मार दिया था और कुमाऊं में खतड़वा त्यौहार की शुरुआत कर दी थी। तो ये कुछ कहानी है, तो आपको याद रखना है बागनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण 1602 में लक्ष्मी चंद के द्वारा करवाया गया था। तो फ्रेंड्स ये था हमारा Uttarakhand GK one liner series का आज हमने यहाँ पे 25वां पार्ट देखा। साढ़े बारह सौ क्वेश्चंस को अतिरिक्त तथ्यों के साथ हम यहाँ पे कवर कर चुके हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। एक और चीज़ फ्रेंड, हमें यूट्यूब के द्वारा यह ऑप्शन अब दे दिया गया है thanks का ऑप्शन। तो अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है, मेरी वीडियोस से आपको आपको फ़ायदा होता है, आपकी पढ़ाई अच्छी हो रही है और नोट से आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, तो अगर आप अपने साइड से भी मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करके सपोर्ट कर सकते हैं। ये सभी के लिए नहीं है, जो करना चाहते हैं उनके लिए है। तो आपकी साइड से भी अगर आप सपोर्ट करना चाहें तो आप यहाँ से कर सकते हैं। Thank you friends, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you friends.